Good morning guys, how are you? I hope आप लोग की प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी और आप लोग बहुत दिल लगा के, मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे। बच्चों आज का जो हमारा टॉपिक है वो compound interest है। compound interest के बारे में बहुत सारे फैक्ट सीखने जा रहे हैं। तो सबसे पहला आपको काम करना है, सेशन को फटाफट जल्दी से एक बार सभी लोग सेशन को शेयर और लाइक कर दे। भाई जल्दी से जितने बच्चे अभी तक जुड़ चुके हैं वो सेशन को शेयर और लाइक कर दें, जिससे क्या होगा ज्यादा से ज्यादा बच्चे सेशन में जुड़ पाए। ठीक है, तो फटाफट जल्दी से एक बार सभी लोग सेशन को शेयर और लाइक कर दो भाई। अगर आप अभी तक आप लोग नहीं जुड़े हैं तो फटाफट जल्दी से एक बार जुड़ जाएं, क्योंकि आज बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट पढ़ने जा रहे हैं compound interest का। ठीक है, तो जो फटाफट अगर आप लोगों ने अभी तक ऐप नहीं डाउनलोड किया है, मेरी फ्री क्लास देखना चाहते हैं तो ऐप को डाउनलोड करें और कोड यूज करें आशु पी फ्री क्लास के लिए भी। और अगर सब्सक्रिप्शन जब परचेज करना है तो वहां पर भी सेम कोड यूज करना है और टेन परसेंट का डिस्काउंट गेन कर सकते हैं। कोड क्या है? A S H U P, Ashu P का आपको कोड यूज करना है। सब्सक्रिप्शन में क्या खास बात है जो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो बताना चाहूंगा बच्चों, सब्सक्रिप्शन में आपको लाइव क्लास मिलने वाली है, मतलब कि डेडिकेटेड बैचेस मिलने वाले हैं जिसकी आप प्रिपरेशन कर रहे हो। साथ में टेस्ट सीरीज और क्विज जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके सिलेक्शन का, बहुत अहम रोल निभाता है आपके सिलेक्शन में। और आफ्टर that जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम बच्चों की है, डाउट क्लियरिंग सेशन, मतलब कि पढ़ तो बहुत सारी जगह से लिया, यूट्यूब से भी पढ़ लिया, लेकिन डाउट क्लियर नहीं होते हैं, तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट आपका है ये डाउट क्लियरिंग सेशन। ठीक है, तो भाई फटाफट जल्दी से एक बार जुड़ जाएं, क्योंकि आज हम लोग पढ़ने वाले compound interest और एक ऐसा कॉन्सेप्ट पढ़ने वाले, एक ऐसा मेथड पढ़ने वाले हैं जो अपने आप में एक यूनिक मेथड है। बहुत सारे मेथड पढ़े जरूर हैं आप लोग, लेकिन कहीं ना कहीं वो फेल हो जाते हैं। लेकिन आज जो हम कॉन्सेप्ट पढ़ने जा रहे हैं, ऐसा कॉन्सेप्ट जो कहीं पर भी फेल नहीं होने वाला, मतलब हर जगह पे आप इसी कॉन्सेप्ट को यूज कर सकते हो। ट्री मेथड भी है, बहुत बार बहुत बड़े-बड़े प्रश्न में हम कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन ये एक ऐसा मेथड है जो बहुत सारे मेथड को कंपाइल करके बनाए, कुछ नया नहीं है, बहुत सारे मेथड को कंपाइल करके एक नया मेथड मैंने तैयार किया है जिसको हम लोग बोलते हैं बॉक्स मेथड, लाइन मेथड जिसको बोला जाता है। तो फटाफट जल्दी से आगे बढ़ते हैं हम लोग सेशन में और देखेंगे क्या है इस मेथड में। तो बच्चों सबसे पहली बात तो आपको compound interest बता देता हूँ, सीआई क्या है और एसआई क्या है ना, डिफरेंस क्या है। बच्चों हम देखो यहाँ पर बात करने वाले compound interest की, तो हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं बच्चों compound interest. तो इसको जिसको बोलते हैं हम लोग चक्रवृद्धि ब्याज, जिसका मतलब बच्चों है चक्रवृद्धि ब्याज। इस चक्रवृद्धि ब्याज में क्या है, सबसे पहली बात चक्रवृद्धि ब्याज की बात करें तो इसको बोलते हैं कि ब्याज पे ब्याज। देखो फर्स्ट ईयर का हमेशा पहले साल का compound interest हमेशा क्या होगा, चाहे पहले साल का एसआई हो पहले साल का सीआई हो, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। चेंज कहां से आता है, नेक्स्ट ईयर चेंज आता है, जब हम बोलते हैं या ब्याज पे ब्याज लग रहा है। देखो नॉर्मल जो मेथड एसआई का तो आपको पता है, अगर एसआई की बात करते हैं पीआरटी अपॉन हंड्रेड आता है, मैं लिख देता हूं यहां पर, बट अभी एसआई का कोई यूज नहीं वैसे तो, तो हम सीधा सीआई का ही लिखते हैं। सीआई के लिए हम लोग फार्मूला यूज करते हैं A equals to P ब्रैकेट में one plus R upon hundred और पावर एन। जहां पर आपको पता है ए क्या होता है बच्चों, यहाँ पर ए जिसको बोलते हैं हम अमाउंट, जिसको हिंदी में बोलते हैं मिश्र धन, ये अमाउंट है, ये मिश्र धन होता है। पी का मतलब होता है प्रिंसिपल, जिसको बोलते हैं मूलधन, जिसको बोलते हैं मूलधन। आर का मतलब होता है बच्चों रेट, आर का मतलब होता है रेट, और एन का मतलब है टाइम, कितने साल के लिए, कितने समय के लिए आपको यहाँ पर ये पैसा जमा करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपने देखा ये जो टर्म है ये आपको पता होने चाहिए, कैसे इनमें क्या रिलेशन है भी पता होना बहुत जरूरी है बच्चों। इसका जो बेसिक सबसे ज्यादा अहम जो पॉइंट है वो ये है कि अमाउंट ए बराबर क्या होता है, ए बराबर होता है principal plus interest, principal plus interest. तो ये पॉइंट आप लोगों को सभी को पता होना जरूरी है, ठीक है। एक अहम पार्ट है क्योंकि बहुत सारी जगह पे हम लोग देखने को मिलेगा, ठीक है। तो हम इसको सीधा ज्यादा बहुत थ्योरी में ना जाते हुए सीधा प्रैक्टिकल क्वेश्चंस पे स्टार्ट करेंगे कि इसको कैसे यूज करना है। हम बॉक्स, ये मेथड हमें नहीं लगाना है, मैं फिर से बता रहा हूँ, ये मेथड हमें नहीं यूज करना है। हम यहाँ पर एक बॉक्स मेथड ही यूज करेंगे। वो क्या है, कैसे लगेगा, जरा एक बार फटाफट देखते हैं बच्चों। एक हम क्वेश्चन से यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आ, हमने क्वेश्चन ले लिया, प्रिंसिपल हमने मूलधन ले लिया दस हजार, बच्चों मूलधन हमने ले लिया दस हजार रुपए, ठीक है। और रेट हमने बोल दिया दस परसेंट, टेन परसेंट पर एनम हमारे पास रेट है। और टाइम की अगर बात की जाए तो टाइम हमने बोल दिया यहाँ पे सपोज मान लेते हैं पांच साल, कितना बच्चों बोल दिया पांच साल के लिए, फाइव ईयर्स, ठीक है। बहुत ध्यान से देखना। तो अब ये क्वेश्चन नॉर्मली अगर ट्री मेथड से भी करोगे तो बहुत लेंथी, बहुत बड़ा बनने वाला होता है, लेकिन हम यहाँ पे बॉक्स मेथड लगाएंगे। बहुत ध्यान सुनना, ये केवल पहला कॉन्सेप्ट है जो आपको देखने में थोड़ा बड़ा लगेगा, जब हम क्वेश्चंस पे आएंगे तो कितना आसानी से सॉल्व करेंगे क्वेश्चन को। बच्चों यहाँ हम सबसे पहले फोकस क्या करते हैं इस मेथड में कि ये देखते हैं कि हमारे पास टाइम कितना दिया, कितना टाइम क्वेश्चन में, पांच साल है तो पांच साल के लिए डायग्राम बने कैसे, पांच लाइन में। तो कैसे बच्चों देखो, एक, दो साल के दो लाइनें, तीसरे साल के लिए तीन लाइनें, चौथे साल के लिए चार लाइनें और पांचवें साल के लिए पांच लाइनें। ये हमने बना दी यहाँ पर बॉक्स मेथड। ये हमने पांच साल का यहाँ पे डायग्राम बनाया, पांच साल का हमने यहाँ पे बच्चों डायग्राम बना दिया पांच लाइन तक, एक दो तीन चार पांच, पांच साल का डायग्राम यहाँ पे बन गया, ठीक है। अब फटाफट एक बार देखना जरा यहाँ पे कैसे फिल करना, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज है बच्चों कि सबसे पहली लाइन में क्या था, पहले साल का ब्याज। ब्याज कैसे निकालते हो, दस हजार रुपए पे दस परसेंट ब्याज। बोलो दस हजार का दस प्रतिशत ब्याज अगर मैं आपसे बोलूं तो आप बोलोगे सर दस हजार का दस प्रतिशत एक हजार होता है, तो हमने यहाँ पे पहले साल का ब्याज एक हजार। कैसे बच्चों आया, हमने दस हजार का, हमने दस हजार का दस प्रतिशत निकाला। ऐसे निकालोगे ना तो यार ये तो आप, तो मैं तो कहूंगा जल्दी आप निकाल सकते हो, आप जल्दी निकाल सकते हो। ये दस हजार था यहाँ पे, तो एक हजार निकल करके आया एक हजार, ठीक है। ऐसे फिर रेट आपका टेन परसेंट है तो हर बार निकालते हो टेन परसेंट, हर बार इसका टेन परसेंट निकाला बच्चों सौ आ गया, ठीक है। हमने इसका टेन परसेंट निकाला बच्चों क्या बोलोगे, इसका दस प्रतिशत कितना आ गया, दस आ गया, ठीक है। इसका दस प्रतिशत कितना बच्चों आएगा बोलोगे तो आप बोलोगे एक हो जाएगा। इसका दस प्रतिशत बच्चों बोलेंगे तो क्या बोलोगे, पॉइंट वन हो जाएगा। तो ऐसे हम निकाल के सभी का रेट हम आसानी से फिल कर सकते हैं, सभी का हम रेट आसानी से फिल कर सकते हैं, ठीक है।
तो बच्चों पहले एक बार इसमें कोई डाउट अगर है आपको, इसमें कोई डाउट है तो आप फटाफट एक बार कमेंट करके आप पूछ सकते हो, ठीक है। तो हमने यहाँ पर फर्स्ट जो अपर लाइनें हैं, जो ऊपर की लाइनें हैं, उनको हमने फिल कर दिया, बाकी बची नीचे की लाइनों को आपको फिल करना। कैसे फिल करेंगे ध्यान से देखो, जो पहला जो स्ट्रक्चर दिख रहा है, जो फर्स्ट यहाँ पे लाइन दिख रही है, ये लाइन आपकी सेम होनी चाहिए। पहली जो लाइन है सेम होनी चाहिए, मतलब हजार अगर ऊपर है तो सब में ये हजार हजार आना चाहिए, यहाँ पे सब में हजार हजार और हजार ही आना चाहिए। तो हमने सब में एक एक हजार फिल कर दिया, ठीक है भाई, यहाँ तो हमने फिल कर दिया। बच्चों सेम का मतलब क्या है, लाइन सेम का मतलब रेशियो बराबर, मतलब रेशियो को अगर बोलेंगे तो आप बोल सकते हो रेशियो क्या बोलेंगे, one is to one is to one, मतलब अगर आप बोलना चाहो तो इनका रेशियो बराबर है one is to one is to one is to one is to one, मतलब सबका रेशियो क्या है one is to one is to one, तभी हम बराबर बोल सकते हैं, ठीक है। अब ये रेशियो ही है जो अगले से काम में आने वाला है, तो अगले का रेशियो क्या होगा बच्चों बोलो, तो बहुत ध्यान समझिएगा, यहाँ पे वन आएगा, फर्स्ट तो वन होगा, ठीक है। नीचे क्या रेशियो आएगा, तो ये एक और इसके साइड वाला एक, एक और एक जोड़ा दो आ गया, तो यहाँ पे रेशियो में दो आएगा, दो और एक मिला दिया तो नीचे तीन आ गया, तीन और एक मिला दिया तो चार आ गया। दो ध्यान से, मतलब कि यहां पर इसका दो गुना दो सौ और यहां पर सौ का तीन गुना तीन सौ और यहां पे चार गुना तो क्या बोलोगे चार सौ, ठीक है। इसका भी रेशियो, इस लाइन का रेशियो देखो जरा, फर्स्ट में तो एक आएगा, एक और दो मिला दो तो तीन हो जाएगा, तीन और तीन मिला दिया तो नीचे छह आ जाएगा, तो इसका तीन गुना बोलोगे तीस और इसका छह गुना बोलोगे साठ, ठीक है भाई। तो भैया फर्स्ट लाइन तो वन होगी, एक और तीन मिला के बच्चों कितना चार आ गया, तो इसका चार गुना कितना बच्चों चार आ गया, ठीक है। तो अभी आपने देखा कि हमने पूरा एक स्ट्रक्चर बनाया। अभी समझेंगे पहले बच्चों, देखो बहुत बार क्या होता है, हम लोग जल्दी जल्दी में क्या कॉन्सेप्ट नहीं सीखते हैं, बस बस ये सीख लेते हैं क्वेश्चन में क्या क्या रट लेते हैं ना, रटना नहीं है हमारा, हमारा जो मेरी सोच है बच्चों की सोच को डेवलप करना, कॉन्सेप्ट को बना करके दिखाना, तभी आप क्वेश्चन खुद से कर सकते हो सॉल्व। अदरवाइज क्या है कि आप एक को एक सहारे की जरूरत पड़ती है कि क्वेश्चन कोई स्टार्ट कर दे, बात खत्म आप कर दोगे, शुरुआत नहीं कर पाते हो कहां से स्टार्ट करना है, ठीक है। तो बच्चों अभी अगर आपसे पूछा जाए यहां पर इस क्वेश्चन में, इस मेथड में हमने क्या क्या निकाल लिया है, अगर वो कोई बोले इसका सीआई क्या है, तो compound interest अगर आपसे पूछे तो सबको जोड़ लो, पूरा स्ट्रक्चर जोड़ लो, मतलब पहला कॉलम पांच हजार, ये तो पांच हजार है, दूसरा कॉलम जोड़ दिया तो ये एक हजार था, तीसरा कॉलम जोड़ दिया तो ये सौ था, ये कॉलम जोड़ दिया पांच और ये कॉलम जोड़ दिया तो एक। तो बच्चों इस सब पूरा जोड़ो कितना, पूरा जोड़ दिया कितना पांच छह, तो जोड़ने पर पूरा का पूरा स्ट्रक्चर, मतलब आप बोलोगे कि हमने इस पूरे को ऐड ऑन कर दिया, ये पूरा का पूरा हमने जोड़ दिया, ये पूरा का पूरा हमने जोड़ दिया, तो ये हमारा आ गया सी आई कितना बच्चों पांच एक छह जोड़ लो इसको पूरा, बोलोगे छह हजार एक सौ पांच दशमलव एक, ये हमारा क्या बच्चों compound interest. अगर कोई पूछे एसआई क्या है, कोई पूछे एसआई क्या है, तो क्या बोलो बच्चों यहां पर ये था, हमने इसको पूरे को जोड़ा था, पूरा एड ऑन किया था यहाँ पे, ठीक है, तो अगर कोई पूछे एसआई क्या है, तो बच्चों जो पहली लाइन है, जो पहला जो कॉलम, जो सेम वाला कॉलम था, क्योंकि एसआई हर साल बराबर होता है, जो पहला कॉलम है वो एसआई है, मतलब कितना ये 5000 है। अगर कोई पूछे एसआई कितना, तो आप बोल सकते हो एसआई हमारा 5000। ठीक है, अगर आप कोई पूछे एसआई सीआई का डिफरेंस बताओ, तो अंतर आप दोनों को माइनस करके डिफरेंस बता सकते हो, लेकिन हमें इस स्ट्रक्चर में समझना है कि डिफरेंस कौन सा होता है, तो बोल सकते हो पहली लाइन को छोड़ दिया जाए, पहली लाइन को छोड़ दिया जाए तो जो बचता है वो हमारा डिफरेंस बचता है। ये डिफरेंस है, ये इस तरफ वाला डिफरेंस हमारा हो गया। भैया कितना, एक हजार एक सौ पांच दशमलव एक, एक हजार एक सौ पांच दशमलव एक, ये हमारा डिफरेंस हो गया। तो आपने देखा इस तरीके से हमने यहां पर एस आई, सी आई और डिफरेंस तीनों चीजें निकाली। बच्चों आप मानिएगा, अभी बस थोड़ा पेशेंस रखो, ये सेशन खत्म होने के बाद आपको कॉन्फिडेंस होगा कि आप सीआई compound interest का कोई भी क्वेश्चन हो आप उड़ा देंगे, बहुत आसानी से बना देंगे। ये 100% मेरा दावा है, कोई प्रश्न हो, ठीक है, कितना भी टफ हो, कितना भी कैलकुलेटिव क्यों देखने में लगे, आप उसको बहुत आसानी से सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, बस थोड़ा पेशेंस रखने की जरूरत है। आप इसी मेथड से रेट भी निकाल सकते हो, इसी मेथड से टाइम भी निकाल सकते हो, इसी मेथड से everything you can find out. कुछ भी फाइंड आउट करने को बोले तो आप हर एक चीज निकाल सकते हो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, यहां पर क्वेश्चन एक एग्जाम्पल लेते हैं। देखिए जरा एक बार, प्रिंसिपल बच्चों बस हमारे पास दे दिया जाए अट्ठाईस सौ रुपए, रेट है दस परसेंट साल की, और जो समय हमने दे दिया आपको ढाई साल। अब मुद्दे की बात यहां पर यह आती है कि सर अभी आपने जो स्ट्रक्चर बनाया पीछे वो तो बताया था कि जितने साल उतने साल का बना दो, पांच साल था पांच लाइनें, अभी तो आपने क्वेश्चन बदल दिया, अभी तो ढाई साल दे तो क्या ढाई लाइनें बनाएंगे? ढाई लाइन तो कोई नहीं बना सकता लाइन तो। तो हमेशा क्या होता है, स्ट्रक्चर हमेशा कंप्लीट बनता है, दो साल का बनेगा या तीन साल का बनेगा। बच्चों अगर मैं आप थोड़ा सा ध्यान से समझो तो ये ढाई साल का मतलब क्या हुआ, इस ढाई साल का बच्चों मतलब हुआ कि दो साल पूरे हैं और तीसरा साल आधा है, मतलब तीसरा साल तो है ना, बिल्कुल है, चाहे आधा, मतलब दो साल पूरे हैं और तीसरा साल हमें आधा लेना है, मतलब कि हमें स्ट्रक्चर तीन साल का बनाना है, हमें स्ट्रक्चर तीन साल का तैयार करना है। तीन साल का हम स्ट्रक्चर यहां बनाते हैं, एक दो और तीन। तो ये तीन साल का स्ट्रक्चर इसको फिल करो भाई, कितना है बच्चों, अट्ठाईस सौ का दस प्रतिशत, अट्ठाईस सौ का दस प्रतिशत क्या बच्चों आया, दो सौ अस्सी। ठीक है, इस दो सौ अस्सी का दस प्रतिशत कितना आया, अट्ठाईस। इस अट्ठाईस का बच्चों दस प्रतिशत आप बोलोगे 2.8। ठीक है भैया, पहली लाइन सेम होती है, हमने फिल कर दिया, सेम सेम कर दिया पहली लाइन, क्योंकि one S two one S two one ratio. दूसरी में क्या होता है, वन और टू आता है ना, ठीक है भैया, इसका जस्ट डबल यहां पर छप्पन। अगर हम अभी इसको जोड़ देंगे तो बच्चों तीन साल का सीआई आ जाएगा। हमें चाहिए कितना, हमें मात्र दो साल का चाहिए। तो इसका मतलब हमें क्या करना पड़े, हमें दो टू एंड हाफ या ढाई साल चाहिए। हमें पहला साल पूरा चाहिए, दूसरा साल पूरा चाहिए, लेकिन तीसरा साल हमें आधा चाहिए। तो इसको आधा कर लो, आधा कर लो, एक सौ चालीस, इसका आधा अट्ठाईस, इसका आधा वन पॉइंट फोर। तो भैया इसको जोड़ लो जरा, क्या बच्चों सीआई है बोलो जरा एक बार जोड़ करके आप। दो सौ अस्सी, दो सौ अस्सी, पांच सौ साठ, छह सौ, सात सौ, सात सौ छप्पन, सत्तावन, क्या जोड़ने पर आया सात सौ सत्तावन दशमलव चार, सात सौ सत्तावन दशमलव चार। ठीक है, अगर मैं आपसे बोलूं कि इसी में बोलूं सिंपल इंटरेस्ट, साधारण ब्याज क्या है, तो जो पहली लाइन है उसको जोड़ लो, साधारण ब्याज कितना दो सौ अस्सी, दो सौ अस्सी, एक सौ चालीस, क्या बोलोगे ये सात सौ, सात सौ हमारा क्या साधारण ब्याज। अगर मैं आपसे बोलूं कि एस आई सी आई का अंतर क्या है, तो माइनस करके निकाल सकते हो, मैंने बताया आपको यहां समझना है। तो पहली लाइन को छोड़ के जो बचता है वो एस आई सी आई का अंतर कहलाता है। ये अट्ठाईस, अट्ठाईस, वन पॉइंट फोर, आप बोलोगे सत्तावन दशमलव चार। तो चलो आप देखो कितनी आसानी से, बहुत आसान मेथड है, बहुत आसान मेथड है। देखिए लोग इसमें फ्रैक्शन मेथड भी लगाते हैं, दस ग्यारह, दस ग्यारह, दस ग्यारह। बच्चों बहुत बार ऐसा है, वो बहुत टफ कॉन्सेप्ट पड़ जाता है वो। ये कैसा मेथड है, कहीं पर भी लगाओ, कितनी बार भी लगाओ, समझ रहे हो ना, आप बहुत आसानी से क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हो, आसानी से हैंडल कर सकते हो। ठीक है, तो बच्चों अभी आपको होपफुली कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा, कोई डाउट कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। अब एक दो तीन चार प्रश्न और भी करेंगे तो बहुत आसानी से क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे ना। चलो एक और प्रश्न मैं यहाँ पे ले लेता हूं आपके लिए। चलिए अच्छा, अभी आगे क्वेश्चन तो मिल जाएंगे, वहां पर हम लोग प्रैक्टिस कर लेंगे। फिलहाल तो अभी फिलहाल तो हम यहाँ पे कुछ नए कॉन्सेप्ट भी हैं वो भी आपको समझा देता हूँ। चलिए, तो वो तो मैंने आपको बता दिया, सिंपल सा सीआई निकालना, डिफरेंस कुछ भी निकालना आप निकाल सकते हो। अब यहाँ पर यह आता है कि जहां पर ना तो रेट दिया हो ना प्रिंसिपल दिया हो, केवल सीआई सीआई दिया हो बस, तो वहां से कैसे इंटरेस्ट निकाला जाएगा, वहां से कैसे प्रिंसिपल निकाला जाएगा, ये बहुत बड़ी टेढ़ी खीर बच्चों के लिए आती है। बहुत आसान, बहुत ध्यान से समझिएगा। तो पहले इस क्वेश्चन को ना लेकर एक लॉजिक समझाता हूं, एक लॉजिक समझाता हूं यहाँ पे। एक बार थोड़ा सा हम पीछे वाले को एक बार थोड़ा सा क्लियर करते हैं, एक लॉजिक की बात करते हैं यहाँ पे। बच्चों जैसे मान लो प्रिंसिपल आपके पास एक हजार रुपए है, रेट आपका दस प्रतिशत है, ठीक है। तो आपको पता है आप कैसे बनाते हो। अगर मैं बात करूं एक साल की बात करोगे तो एक साल में सौ होगा, दूसरे साल की बात करोगे साल में क्या बोलोगे, तो अगर मैं तीसरे साल की बात करूं तो क्या बोलोगे, ऐसे ही होता। अगर आप देखो इस क्वेश्चन में तो पहले साल का ब्याज क्या, फर्स्ट ईयर देखो जरा, आप बोलो फर्स्ट ईयर कितना ब्याज है, फर्स्ट ईयर में सौ रुपए ब्याज मिल रहा है। अब आप बोलोगे सेकंड ईयर में बताओ, ये सेकंड ईयर है, सेकंड ईयर में कितना ब्याज बोलो, बोलोगे एक सौ दस का ब्याज है। अब मैं बोलूं थर्ड ईयर में कितना ब्याज है, तो आप बोलोगे थर्ड ईयर में कितना ब्याज बच्चों, बोलोगे एक सौ इक्कीस। क्लियर, ठीक है। तो आप इस तरीके से बोलोगे सौ, एक सौ दस और एक सौ इक्कीस, फर्स्ट ईयर का ब्याज, सेकंड ईयर का ब्याज और थर्ड ईयर का ब्याज। अगर ये दिया हो, अगर केवल यही स्ट्रक्चर दिया हो आपको, अब ये कैसे निकलेगा आप ये बता दो, प्रिंसिपल कैसे निकाल सकते हो या रेट कैसे निकाल, बहुत ध्यान समझना, बहुत आसानी से निकाल सकते हो। अगर मैं बैक आपको कह दूं फर्स्ट ईयर दिया है और थर्ड ईयर दिया है, आपको यहां पर सेकंड ईयर भी नहीं दिया है, ध्यान समझना, तो ये कैसे निकलेगा। अगर मैं कह दूं इन तीनों में रिलेशन बच्चों क्या होता है, बहुत ध्यान समझना, ये सीआई का मतलब होता है सेम रेट, अगर रेट है सेम रेट है तो हर साल ये जीपी में चलता है। गुणोत्तर श्रेणी सुना होगा आप लोगों ने, मतलब कि सेम रेशियो में चलता है, सेम रेशियो में चलता है ना, सौ से एक सौ दस मतलब क्या रेशियो, दस से ग्यारह, तो आगे भी दस से ग्यारह रेशियो होगा। अगर इस साल दोगुना हो तो हर साल दोगुना होता ही चलेगा, वो सीआई का ये कॉन्सेप्ट होता है। अगर मैं बोलूं इसमें क्या रिलेशन है बच्चों, तो मैं बोल सकता हूं जो यहाँ पे फर्स्ट, अगर मुझे ये वाली वैल्यू सपोज हमें ये नहीं पता है, हमें ये वाली वैल्यू नहीं पता, निकालना है आपको सपोज, क्या मैं कैसे निकालोगे, फर्स्ट और थर्ड का मल्टीपल करके रूट लगा दो, आपको बीस की वैल्यू, मतलब ज्योमेट्रिक मीन सुना होगा आप, कभी सुना होगा, अंडर रूट ए बी बोलते हैं, ठीक है। तो वही चीज है यहाँ पे, हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे फर्स्ट और लास्ट को क्या करते हैं, फर्स्ट और लास्ट को मल्टीप्लाई किया और रूट लगा दो, ठीक है। बच्चों क्या आ जाएगा, दस ग्यारह क्या आ जाएगा, यहाँ से दस आ जाएगा, यहाँ से ग्यारह आ जाएगा। देखो अपने आप बीस की वैल्यू मालूम हो जाएगी, अपने आप आपको बीस की वैल्यू मालूम हो जाएगी, अपने आप मालूम हो जाएगी। बहुत आसान सा कॉन्सेप्ट है, ठीक है। ऐसा होता क्यों, क्योंकि बच्चों आप देखो, अगर मैं बात करूं यहाँ पे फर्स्ट से सेकंड में क्या रेशियो, आप बोलोगे सर दस से ग्यारह रेशियो। अगर मैं बोलूं सेकंड से थर्ड में क्या रेशियो बच्चों, तो वहां पर भी दस से ग्यारह ही रेशियो, वैल्यू बदल जाएगी लेकिन रेशियो सेम चलेगा, रेशियो में कोई बदलाव नहीं होगा। ये चीज आपको पता होनी जरूरी है, ठीक है। चलो अब इसी पे कुछ एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूं इसको, ये कॉन्सेप्ट आपको एग्जाम्पल के थ्रू ध्यान से देखिएगा। हमारे पास दिया थर्ड ईयर का दिया है, तो लिखते हैं यहाँ पे थर्ड ईयर का, उसके बाद थर्ड ईयर का बच्चों दिया एक सौ बीस, उसके बाद आपको दिया फिफ्थ ईयर का, ये कितना तीन हजार, ठीक है। और फोर्थ ईयर बीच में ये नहीं दिया है, तो ये फोर्थ ईयर कैसे निकाल, मैंने क्या कहा आपको, आपसे मैंने कहा कि इन दोनों का मल्टीप्लाई करके रूट लगाना होता है।
तो भैया हम, मैं कहता हूँ जी छत्तीस कर लो, इसको मैं बारह ते छत्तीस लिख लूँ और दस हजार अलग से, तो थोड़ा सा कैलकुलेशन हमारे लिए आसान हो जाएगा। छत्तीस का छः, दस हजार का सौ, तो जो कितना आ गया छः सौ आ गया। तो ये वाला वैल्यू कितना आ जाएगा छः सौ आ जाएगा। तो आंसर आ गया कितना बच्चों हमारे पास, आंसर आ गया सिक्स हंड्रेड। कितना बच्चों आ गया छः सौ आंसर आ गया। ठीक है, क्लियर है, समझ में आया। अब देखो अभी ये नंबर आसान था तो हमने ऐसे ही सॉल्व कर लिया, लेकिन बहुत बार ये नंबर होंगे बहुत बड़े नंबर होंगे, तो इनको मिनिमाइज भी कर सकते हैं। जैसे हम, हम ये नंबर सपोज हमें निकालना बीच वाला, अब ये नंबर बहुत बड़े हैं, मल्टीप्लाई तो बहुत दूर की बात है, तो क्या आप मिनिमाइज कर लो, कर सकते हो। तो मैंने इसको मिनिमाइज किया, ठीक है, छह से काटा, छह से काटा, अभी और कट गया बोला तो एक और पच्चीस आ गया। तो आप जितना मिनिमाइज कर सकते हो उतना मिनिमाइज हमने कर लिया, हमने इतना मिनिमाइज कर लिया, कोई दिक्कत नहीं भाई। अब देखो ध्यान से, तो अब ये मल्टीप्लाई करना आसान है, तो कर लो एक इंटू रूट पच्चीस लगा लिया हमने, एक इंटू रूट पच्चीस लगा लिया हमने, एक इंटू रूट पच्चीस लगा लिया। तो बच्चों क्या आ गया बोलो, यहाँ से यहाँ बोलोगे भैया पांच आ गया, मतलब कि एक है पच्चीस है तो यहाँ कितना होगा पांच होगा। आप बताओ इस एक की रियल वैल्यू क्या है, इस एक की रियल वैल्यू एक सौ बीस है, मतलब एक सौ बीस गुना, तो इसकी रियल वैल्यू भी क्या होगी, ये भी वैल्यू कितनी एक सौ बीस गुना होगी। तो बच्चों कितना आ गया बोलो, आप बोलोगे छह सौ। तो आपका जैसे मन चाहे वैसे आप कैलकुलेशन कर लो, ठीक है। आप सीधा अगर लगता है आसान वैल्यू है आसानी से कर सकते हो तो आप सीधा सॉल्व कर लो, अगर लगता है सीधा टफ पड़ रहा है और हम पहले मिनिमाइज कर लें फिर सॉल्व करें तो आप वैसे भी सॉल्व कर सकते हो। दोनों ही तरीके से क्वेश्चन को आसानी से बना सकते हैं, मतलब कि कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा उसमें से, ठीक है। तो I think आपको इतना समझ में आ गया हो, कोई डाउट या कंफ्यूजन फटाफट एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करें आप लोग, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा यहाँ पर। अभी एग्जांपल यही है, अभी आपको सीआई निकालना था, अभी प्रिंसिपल भी निकालने को बोले तो वो भी निकाल सकते हैं। जरा देखते हैं आगे चल के हम लोग। सेकंड क्वेश्चन देखो, आपको यहां पर दिया बच्चों फोर्थ ईयर कितना दिया देखो थ्री एटी फोर, फिर सिक्स्थ ईयर दिया छठा फोर एटी सिक्स। तो पहले आप फिफ्थ ईयर निकालो कितना होगा। तो आप अब यहाँ पे वही बात आ गई, आप बोलो सर अभी तो मल्टीप्लाई करके निकालना थोड़ा सा मुश्किल है, बड़ी वैल्यू है, तो मैं कहूँगा आप इसको पहले मिनिमाइज कर लो, मिनिमाइज कर लोगे तो क्वेश्चन आपके लिए ज़्यादा आसान हो जाएगा, ठीक है। तो भैया हम इसको मिनिमाइज कर लेते हैं। तो अगर मैं इसको तीन से पहले काट लूँ, तीन से मिनिमाइज कर लें, दो से काट लो चौंसठ और दो से काट लो इक्यासी, बस। अब ये मिनिमाइज अब नहीं कटेगा, ठीक है। मैं अब हमारे लिए आसान देखो कैसे, अंडर रूट लगा दो, इन दोनों का मल्टीपल कर दो, तो जो भी वैल्यू आएगी बीच की वैल्यू आएगी। क्या बच्चों है आठ गुने नौ, तो क्या बच्चों बोलोगे आप बोलोगे सेवेंटी टू, बहत्तर आ गया।
अगर आपको इस वैल्यू को रियल वैल्यू चाहिए तो देख लो कितने गुना है यहाँ पे, बोलो कितने गुना, तो आप यहाँ से निकाल सकते हो कितने गुना। भाई बोलोगे सर छह गुना है, तो इसको छह गुना कर दो तो यहाँ की रियल वैल्यू मालूम हो जाएगी। इसको छह गुना करते ही आपको फिफ्थ ईयर का इंटरेस्ट मालूम हो जाएगा, ठीक है। लेकिन हमें यार इंटरेस्ट नहीं चाहिए, हमें तो रेट चाहिए। तो रेट निकालने के लिए इसको, इसकी रियल वैल्यू नहीं चाहिए, रेशियो है, हम रेशियो से ही परसेंटेज निकालना है ना, तो प्रतिशत तो यहीं से निकाल सकते हैं। कैसे? चौथे साल में ये था, पांचवें साल में ये हो गया, कितना ब्याज मिला? आप बोलोगे सर आठ रुपए का ब्याज मिला, किस पे? चौसठ पे। आठ रुपए का ब्याज मिला चौसठ पे, तो एक बट्टे आठ मतलब साढ़े बारह प्रतिशत। क्या बच्चों बोलोगे? साढ़े बारह प्रतिशत हमारा आंसर आ गया, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। ठीक है, आसान था, कॉन्सेप्ट आपको समझना है, बाकी सब कुछ बहुत ईजी है। क्लियर हो गया? क्वेश्चन नंबर आगे बढ़ते हैं। देखिए अभी हमने आपको जो कॉन्सेप्ट समझाया इसमें कोई डाउट या कंफ्यूजन नहीं होगा। तो फटाफट देखो, हमने आपको जो लाइन मेथड बताया था हमें वहीं से सॉल्व करना है। लेकिन अब बात याद है, हमने जो आपको लाइन मेथड समझाया है तो बच्चों उसमें ये समझाया था कि आपको क्या करना है कि समय के हिसाब से लाइनें बनानी, लेकिन वहां पर मूलधन दिया होता था। देखो अब जब बात आती है कि अगर मूलधन नहीं दिया आपको तब क्या करोगे, तो बच्चों लाइन मेथड के लिए मूलधन होना जरूरी है। तो जब मूलधन ना दिया हो तो कोई बात नहीं, आप कुछ भी मूलधन मान लो, कुछ भी मान सकते हो, लेकिन मैं हमेशा आपको सजेस्ट यही करूंगा कि मूलधन एक ऐसा मानो जो कि रेट से आसानी से डिविजिबल हो। बच्चों इसका रेट हमारे पास है एक बट्टे आठ, इसका मतलब एक बट्टे आठ ही होता है, फ्रैक्शन पढ़ा है हम लोगों ने, ठीक है। तो भैया रेट एक बट्टे आठ है, कितने साल है? साल दो साल है, ठीक है। तो आप हमेशा क्या करो, एक ऐसा नंबर मानो प्रिंसिपल में जो आठ से कट जाए, कितनी बार कट जाए? दो बार कट जाए, तो आठ का स्क्वायर मान लो। हमने बोला अगर दो साल तो आठ का स्क्वायर मान लिया, तीन साल होता आठ का क्यूब मान लेते, चार साल होता तो आठ की पावर फोर, जितने साल उतनी पावर आप मान लो। तो दो साल तो आठ का स्क्वायर क्या बोलोगे, चौसठ मान लिया हमने। बहुत ध्यान समझना ये, तो दो साल की बात है, दो साल का डायग्राम बच्चों क्या होगा, दो साल का डायग्राम बना लिया हमने, बिल्कुल करेक्ट। तो ये इसका एक बट्टे आठ बताओ कितना होगा, एक बट्टे आठ निकाला आठ आ गया, भाई साढ़े बारह परसेंट है ना, एक बटे आठ ही लिखोगे इसको, एक बटे आठ निकाला कितना, एक आ गया, ये वैल्यू सेम होती है, आठ का आठ लिख दिया। क्वेश्चन कह रहा है कि चक्रवृद्धि ब्याज इतना आना चाहिए, अभी कितना आ रहा आठ आठ सोलह एक सत्रह, तो अभी क्वेश्चन के हिसाब से देखा जाए तो चक्रवृद्धि ब्याज सत्रह आ रहा है, बट प्रश्न के हिसाब से आना चाहिए ये, मतलब इसकी रियल वैल्यू ये है। तो एक बराबर बच्चों क्या हुआ, एक बराबर दशमलव चार हुआ, ठीक है। आपको चाहिए क्या, आपको चाहिए यहां पर मूलधन निकालना है कि मूलधन कितना होगा। तो भैया क्या माना था आपने, मूलधन आपने माना था चौंसठ माना था, तो सिक्सटी फोर इक्वल्स कितना हो जाएगा, तो भैया बोलोगे कि twenty five point six, twenty five point six. एक बार फटाफट जल्दी से आप देख लीजिए, अगर कोई डाउट या कंफ्यूजन है तो जल्दी से आप देखो, बहुत इजी कॉन्सेप्ट है, बहुत आसानी से समझ में आने वाली चीज है, ठीक है।
बच्चों आप यहाँ फ्रैक्शन मेथड भी लगा सकते हो, फ्रैक्शन मेथड भी लगा सकते हो, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि फ्रैक्शन मेथड हर जगह अप्लाई नहीं करता। बहुत जगह है जहां फ्रैक्शन मेथड लगाने पे क्वेश्चन बहुत टफ हो जाएगा, नहीं बनेगा। मैं आपको चाहो बता भी देता हूँ फ्रैक्शन मेथड से कैसे लोग लगाते हैं, ध्यान से देखो। अगर यही प्रश्न आप फ्रैक्शन मेथड से लगाने जाओगे तो क्या होगा, देखिए ये तो बहुत ईजी सॉल्व हो जाए। कैसे, एक बटा आठ का मतलब है आठ था, आठ से नौ हो गया। ये क्या इंडिकेट करता है बच्चों, ये हमारे प्रिंसिपल को और ये हमारे पास अमाउंट, ये अमाउंट को दिखाता है, ठीक है। फिर अगले साल फिर क्या होगा, फिर आठ से नौ होगा। तो ये, ये हमारे पास होता है प्रिंसिपल चौंसठ हुआ और इसका मल्टीप्लाई किया इक्यासी हुआ। चौंसठ से इक्यासी आप क्या बोलो कितना ब्याज मिला, तो आप बोलोगे यहाँ पे सत्रह, कितना ब्याज मिला, सत्रह का ब्याज मिला, सत्रह बराबर बोलोगे सिक्स पॉइंट एट जीरो। तो एक बराबर क्या बोलोगे दशमलव चार, तो चौंसठ बराबर क्या आएगा आप ये निकालो, तो बच्चों आएगा वही है ना। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, पहली बात तो केवल कोई लॉजिक समझ में आपको आता नहीं है, मतलब मल्टीप्लाई किया फर्स्ट सेकंड का था, ठीक है, तो आप यहाँ पर थोड़ा सा दिमाग में कम जाता है चीज। लेकिन जो मैंने आपको लाइन मेथड बताया बहुत आसान है, बहुत आसानी से समझ में भी आने वाला। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो जरा यहाँ पर, तो मेन बात मैंने आपको बताई कि प्रिंसिपल मानते कैसे, वो सबसे ध्यान समझने वाली चीज है। रेट हमारे पास दिया एक सोलह से दो बटे तीन, मतलब एक बटे छह। भैया छह का दो साल है टाइम, तो छह का स्क्वायर मान लो, दो साल का टाइम है तो छह का स्क्वायर मान लो, छत्तीस बोलोगे आप, बिल्कुल थर्टी सिक्स सही है। तो दो साल का मतलब दो लाइन है, बन गया। एक बटे छह छह आ गया, और इसका भी एक बटे छह क्या बोलोगे बच्चों, वन आ जाएगा और ये छह आ गया। अगर अभी यहां पर देखा जाए तो क्वेश्चन में दिया कुल धनराशि का मतलब बच्चों होता अमाउंट, ये अमाउंट ए है। तो अभी हमारे पास कितना ब्याज आया बोलोगे कि भैया सी आई छह छह बारह एक तेरह आ गया, हमारा जो सी आई बच्चों आ गया तेरह आ गया। प्रिंसिपल छत्तीस था, सी आई तेरह है, तो भैया अमाउंट क्या होता है आपको हमने अभी पहले बताया था, अमाउंट होता है प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, क्या बोलोगे ये हो गया उनचास हो गया, ठीक। हमारे हिसाब से अमाउंट उनचास आ रहा है, बट प्रश्न के हिसाब से दिया है कितना बच्चों, चौदह सौ सत्तर दिया है, फोर्टीन सेवेंटी, एक बराबर तीस। आपको चाहिए क्या, आपको यहां पर निकालना है चक्रवृद्धि ब्याज बताना, चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा। तो भैया कितना आया था चक्रवृद्धि ब्याज, तेरह आया था, इस तेरह, इस तेरह की रियल वैल्यू चाहिए, तो तेरह बराबर क्या आएगा तीन सौ नब्बे, तीन सौ नब्बे करेक्ट है। कोई डाउट कोई कंफ्यूजन तो आप बता दो पहले से फटाफट एक बार जल्दी से, ठीक है। बहुत इजी मेथड है बच्चों, बहुत इजी मेथड है। कोई भी डाउट या कंफ्यूजन रहता है तो आप लोग कमेंट कर देना, आपको बाद में उसका आंसर जरूर दे दिया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है बच्चों। प्रिंसिपल जब भी ना दियो, मैं बार बार बोल रहा हूं, बहुत ध्यान समझिएगा, पूरी वीडियो को देखने के बाद आपको कॉन्फिडेंस आने वाला है। प्रिंसिपल नहीं दिया हो तो प्रिंसिपल क्या मानते हैं आपको बताया, प्रिंसिपल रेट के अकॉर्डिंग मानते हैं, दर जो दी होती है। ये रेट क्या है, इसका मतलब एक बटे नौ है, और समय बच्चों क्या दो साल।
भैया, ठीक है। अब आप क्या मानोगे, नौ का स्क्वायर, भाई ऐसा नंबर मानोगे जो नौ से काटे कितनी बार, दो बार, तो नौ का स्क्वायर क्या बोलोगे, इक्यासी। आपने यहाँ पे इक्यासी लिख लिया, ठीक है। दो साल की बात हमने दो साल का डायग्राम बनाया, तो इसका एक बटे नौ नौ आ गया, इसका एक बटे नौ बच्चे एक आ गया, ठीक, ये नाइन आ गया। तो अभी यहां पर देखा जाए क्वेश्चन में क्या दिया हमारे पास, सेकेंड वर्ष, दूसरे साल का चक्रवृद्धि ब्याज सत्तर रुपए। मैंने कहा ये फर्स्ट ईयर है, ये सेकंड ईयर है, तो सेकंड ईयर ये है, तो यहां पर सेकंड ईयर का चक्रवृद्धि ब्याज कितना आ रहा है, नौ और एक दस आ रहा है, यहां पे दस आ रहा है, बट प्रश्न कितना दिया बच्चों, प्रश्न सत्तर दिया है, तो क्या बोलोगे, दस बराबर सत्तर, तो एक बराबर सात, एक बराबर सात आ गया। हमें बच्चों चाहिए क्या, हमें कुल धनराशि निकालनी, अमाउंट ए निकालना है। ए बच्चों ए क्या होता है बोलो, यहां पर नौ नौ अठारह एक उन्नीस आपका सी आई बच्चों क्या आ रहा था, आपका यहाँ पे सी आई उन्नीस आ रहा था, ठीक, नौ नौ अठारह एक उन्नीस। तो बच्चों अमाउंट क्या होता है, अमाउंट अगर आपसे पूछा जाए तो आप बोलो सर अमाउंट होता है क्या, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट क्या होता है, सौ होता है, सौ। तो आपको इस सौ की वैल्यू निकालना है कि बच्चों सौ बराबर क्या होगा, सौ बराबर क्या बोलोगे, सौ बराबर सात सौ बोलोगे, तो आंसर आ गया सात सौ। अगर प्रिंसिपल निकालना होता तो इक्यासी इक्वल निकाल लेते, अगर सीआई निकालना होता तो उन्नीस बराबर निकालते। तो बच्चों हमारा आंसर आ गया यहाँ पे सेवन हंड्रेड, सात सौ हमारा उत्तर आ चुका है, ठीक है। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। बहुत बहुत मस्त मेथड है, पढ़ने में मजा आएगा और खुद से एक क्वेश्चन ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व करने का मन करेगा, क्योंकि इससे क्वेश्चन बनते हुए चले जाएंगे। कभी ऐसा नहीं होगा यार रुक गए पेन नहीं चल रहा कैसे करेंगे, ऐसा कभी भी नहीं होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, पांचवा प्रश्न देखते हैं कैसे होगा। प्रिंसिपल नहीं दिया भाई, ठीक है। रेट है पंद्रह परसेंट का मतलब होता है पंद्रह बटे सौ, अगर इसको पांच से काट लो तो बोलूंगा तीन बटे बीस, ठीक है। तो भैया प्रिंसिपल हमें नहीं दिया तो एक ऐसा ना रेट बच्चों क्या है, हमने बोला रेट है तीन बटे बीस, टाइम क्या है दो साल। तो मैंने कहा था भाई एक ऐसा नंबर मानो जो फ्रैक्शन बीस से कट जाए, बीस से कितनी बार, दो बार, मतलब बीस का स्क्वायर मान लिया, बीस का स्क्वायर चार सौ मान लिया। हमने क्या मान लिया, बीस से कट जाए कितनी बार, दो बार, तो बीस का स्क्वायर हमने मान लिया कितना, बीस का स्क्वायर चार सौ। तो भाई ठीक है, दो साल की बाद दो साल का डायग्राम बना लिया हमने। कितना बच्चों बोलो भैया, तीन बटे बीस कितना हुआ साठ। ये साठ कैसे है बच्चों, अगर ना समझ में आया तो चार सौ था, चार सौ का हमने क्या निकालना है पंद्रह परसेंट, मतलब तीन बटे बीस साठ। फिर इसका पंद्रह परसेंट बोलोगे नौ, मतलब तीन बटे बीस, तीन बटे बीस लिख लो या पंद्रह परसेंट लिख लो, बात वही है, ठीक है। समझने के लिए ये आ गया सिक्सटी। क्वेश्चन ने बोला चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर दिया है। बच्चों आपको मैंने बताया था अंतर की लाइन कौन सी होती है, पहली लाइन को छोड़ दो तो जो लाइन बचती है वो डिफरेंस होती है। ये डिफरेंस नौ आ रहा है हमारे हिसाब से, बट क्वेश्चन में दिया है दो दशमलव सत्तर। तो बच्चों एक बराबर लिखोगे या एक बराबर लिखोगे दशमलव तीन। आपको चाहिए क्या, आपको यहाँ पे चक्रवृद्धि ब्याज निकालना, सीआई कितना था, सीआई बोलो एक सौ उनतीस था, ये सीआई यहाँ पे कितना आया था वन ट्वेंटी नाइन आ रहा था। तो ये इस वन ट्वेंटी नाइन की रियल वैल्यू क्या होगी, एक सौ उनतीस बराबर क्या होगा ये बताना है।
तो बच्चों यहाँ पे आ गया 38.7, ये हमारा क्या आ गया, ये हमारा आ गया सीआई। अब आपको अगर मूलधन भी निकालना है, मूलधन भी निकालना है, भाई 400 था यहाँ पर देखा जाए तो आप ऐसे लिखोगे ना कि भाई एक बराबर कितना था, एक बराबर था दशमलव तीन, तो भैया 400 बराबर कितना होगा बोलो, तो आप बोलोगे 120, 120। तो भैया आपने बोला कि ये क्या आ गया, ये आपका प्रिंसिपल आ गया, ये प्रिंसिपल आ गया, तो 120 और 38.7, तो आपको हो गया आंसर बच्चों कौन सा है, आंसर हमारा C is the correct answer, C is the right answer. बहुत आसान सा मेथड है बच्चों, आपने बहुत सारे मेथड पढ़े होंगे, बहुत मेथड पढ़े होंगे सीआई के, लेकिन मैं ये दावा करता हूं ये मेथड भी शायद पढ़ा होगा इससे पहले आपने कभी ना कभी, लेकिन आपको बहुत सारी चीजें इसमें नहीं पता थी। आप लोग रटते थे, रेशियो रटते थे, फिल करने वाला वैल्यू रटते थे, बहुत सारे। ये जो मेथड बनाया भी गया ना, इसके पीछे बहुत बड़ी कहानी भी, कैसे बनाया गया, तो उसमें तो नहीं जाना, आपको ये समझना है क्या इससे सब कुछ सॉल्व हो जाएगा, तो हाँ इससे हर एक चीज फाइंड आउट कर सकते हो क्वेश्चंस की। चलिए क्वेश्चन नंबर 6 पे बात करते हैं, छठे क्वेश्चन पे बात करते हैं। भैया प्रिंसिपल नहीं दिया है, ठीक है, रेट क्या है, दो रेट अलग अलग हैं, ये 14 से दो बटे सात, इसका मतलब वो एक बटे सात, और दूसरा रेट है 11 से एक बटा नौ, मतलब एक बटा नौ, ठीक है, और टाइम 2 साल का है। तो भैया एक ऐसा नंबर मानो जो 7 से और 9 से कट जाए, 7 9 का एलसीएम 63, तो हमने ले लिया 63 मान लीजिए, 7 से भी कट जाए और 9 से भी कट जाए, 7 और 9 का एलसीएम 63, भाई 2 साल का 2 साल बना लो। तो पहले साल में क्या आएगा, रेट हमारा पहले साल का एक बटे सात है, तो पहले साल जो वैल्यू आएगी एक बटे सात से आएगी, 63 का एक बटे सात क्या है, 9। दूसरे साल जो वैल्यू आएगी वो एक बटा नौ से निकाली जाएगी, तो एक बटा नौ निकालो कितना, 63 का एक बटा नौ सात, और ये भी एक बटा नौ निकाला, इसका एक बटा नौ, एक आ गया। बहुत ध्यान से बहुत आराम से समझिए कैसे, 63 है, इसका एक बटे सात नौ आ गया। पहले साल के लिए अगर फर्स्ट ईयर की बात की जाए तो पहले साल का रेट ये है, तो पहले साल का एक एक बटे सात कितना बच्चों आ गया 9। सेकेंड ईयर जो दो लाइनें हैं, दो लाइनें जो फिल करनी सेकेंड ईयर की, उसके लिए वन बाई नाइन का इंटरेस्ट है। तो भाई सेकेंड ईयर की बात करोगे, सेकेंड ईयर में दो लाइनें हैं, दो लाइन कैसे निकालो सेकेंड ईयर की, पहले 63 का एक बट्टे नौ और फिर उसके बाद ये 9 जो आया है इसका भी एक बट्टे नौ निकालोगे तो 7 और एक वैल्यू आ जाएगी यहां से, ठीक है, क्लियर हुआ। हमारे पास यहां एक वैल्यू दी है कि चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच का अंतर 40 रुपए है। तो भैया अंतर का कौन सा, अंतर की लाइन ये वाली होती है, ये हमें दिए 40, एक बराबर 40। हमें चाहिए क्या बच्चों में, मूलधन चाहिए, मूलधन। तो क्या होगा मूलधन बोलो, आप मूलधन निकालो तो एक बराबर 40 है, तो मूलधन क्या माना था हमने, मूलधन माना 63 माना था, तो 63 बराबर बच्चों क्या आएगा बोलो, तो बोलोगे आप क्या 2520, 2520, ये हमारा करेक्ट आंसर आ गया, ये हमारा आंसर आ चुका है, ठीक है। आपको समझ में भी आ गया होगा कि अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट अलग अलग भी हैं तो तब भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं, तब भी आप आसानी से बना सकते हो, मतलब कि ज्यादा कुछ परेशान होने की जरूरत नहीं पड़ेगी यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं जरा।
अभी बोलोगे सर दिन है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, ईयर में चेंज कर लो, दिन को साल में बदल लो, तिहत्तर दिन को साल में तीन सौ पैंसठ डिवाइड कर लो, क्या बच्चों आ गया, इसको आप लिख सकते हो एक बटे पांच, तो क्या आ गया आपका टाइम आ गया, यहाँ पे टाइम आ गया एक सही एक बटे पांच साल, ठीक है, लिख लेते हैं यहाँ पे बच्चों, बहुत आसान हो गया। तो भैया अब टाइम कि एक से एक बटे एक साल पूरा, दूसरा एक बटा पांच, दो साल का डायग्राम बनाओ, दो साल का डायग्राम बना लिया हमने। भैया इसका मतलब दर का मतलब एक बटे छह, तो निकाल लो अठारह हजार का एक बटे छह निकालो, तीन हजार आएगा। इस तीन हजार का एक बटे छह निकाला जाए तो बच्चों पांच सौ आ जाएगा। ये हमने यहाँ पे फिल कर दिया, ठीक। तो आपको पता है कि भाई टाइम हमें इतना, पहला साल पूरा चाहिए, पूरा चाहिए, दूसरा साल एक बटा पांच चाहिए, तो पांच से भाग कर लो इसको, छह सौ और इस सौ, तो जो क्या आया बोलो, अगर सीआई अगर आपसे पूछा जाए, आपको निकालना था चक्रवृद्धि ब्याज सीआई निकालना था, तो तीन हजार छत्तीस सौ और सौ सैंतीस सौ, क्या आया सैंतीस सौ। क्लियर हुआ? अब इसका तो आंसर आप लोग निकाल सकते हो, निकालो इसका आंसर जल्दी, फटाफट जल्दी से आंसर निकालो, देखते कौन इसका आंसर जल्दी से जल्दी निकालता है। करना वही है, कॉन्सेप्ट वही, कॉन्सेप्ट में कोई बदलाव नहीं, सिमिलर कॉन्सेप्ट है, जैसे आप अभी पीछे पहले क्वेश्चन सॉल्व करते सेम उसी तरीके से ये भी सॉल्व करना है। भाई इसको ईयर में चेंज करो तो क्या होगा, छह महीने हैं तो छह बटे बारह कितना हो जाएगा, डेढ़ साल, इसका मतलब डेढ़ साल हो गया। भाई प्रिंसिपल नहीं दिया है, रेट पंद्रह प्रतिशत का मतलब होता है पंद्रह बटे सौ, मतलब हुआ इसको काटा हमने पांच सौ तो तीन बटे बीस, तो रेट आ गया तीन बटे बीस, और समय है डेढ़ साल, मतलब कि डायग्राम जो बच्चों बनेगा वो दो साल का बनेगा ना, तो आप एक ऐसा वैल्यू प्रिंसिपल मानो जो बीस से दो बार कट जाए, तो बीस का स्क्वायर चार सौ मान लिया हमने यहाँ पे, तो तीन बटे बीस बच्चों कितना आया, भाई पंद्रह प्रतिशत है, पंद्रह से कटना चाहिए बस ये, तो चार सौ का पंद्रह परसेंट साठ हुआ और साठ का पंद्रह परसेंट नौ आ गया, ठीक है, पंद्रह प्रतिशत लिखो या तीन बटे बीस, बात बराबर बात वही है, ठीक है। तो भाई क्वेश्चन कह रहा है कि चक्रवृद्धि ब्याज आना चाहिए नाइन पॉइंट फोर फाइव, अभी हमारा चक्रवृद्धि ब्याज कितना, साठ साठ एक सौ बीस, एक सौ, हमारे अकॉर्डिंग अभी आ रहा है एक सौ उनतीस दशमलव, अच्छा यहाँ पे डेढ़ साल था, हमने पूरा ले लिया, पहला साल पूरा चाहिए, दूसरा में आधा चाहिए, आधा मतलब तीस और ये साढ़े चार, तो भाई ये आ गया हमारे अकॉर्डिंग आ गया 94.5 आ गया, बट प्रश्न कह रहा आना चाहिए 9.45। तो बच्चों आप बोलोगे कितना बोलेंगे यहाँ पे, इसकी वैल्यू ये दी है तो एक बटे दस है, एक बराबर आप बोलोगे एक बटे दस। आपको चाहिए क्या बच्चों, मूलधन कितना माना था, 400 माना था आपने, तो 400 बराबर कितना आ जाएगा, 400 बराबर कितना, 400 बराबर चालीस आ जाएगा, ठीक है। आप ऐसे लिखो या फिर सीधा लिख लेना, आप इसको एक ही लाइन में लिख लेना, इतने सब लिखने की जरूरत नहीं है यहाँ पे।
कि भाई इसकी वैल्यू ये दी है तो 400 बराबर क्या है, 400 क्या आ जाएगा, एक के बाद दशमलव लग जाएगा, 40 आ जाएगा। तो आंसर बच्चों आ गया 40। हमारा जो मूलधन है कितना है, 40 का है, ठीक है। देखो फटाफट देखिए, बताइए कोई अगर डाउट है, कोई कंफ्यूजन है, कोई ऐसी चीज हो जो आपको ना समझ में आई हो, आपको कंफ्यूजन क्रिएट कर रही हो, तो आप फटाफट जल्दी से एक बार पूछ सकते हो आप लोग। अगला क्वेश्चन भी है, बहुत इजी प्रश्न है, तो ये तो लोग नॉर्मली सॉल्व कर लेते हैं। ये, ये तो क्वेश्चन लोग नॉर्मली सॉल्व, मुजवानी भी सॉल्व कर, भाई 1331 बराबर ये दिया है तो 1000 बराबर कितना होगा, 20,000 होगा यहाँ पर, ठीक है। तो ये तो बहुत आसानी से क्वेश्चन लोग सॉल्व करते हैं। देखो जरा कैसे, ध्यान से देखो एक बार कैसे करोगे यहाँ पे। 331 बराबर ये तो एक बराबर 20, 1000 बराबर 20,000, तो आंसर मुजवानी भी दे सकते हो 20,000, लेकिन अगर हम इसी मेथड से करेंगे तो कैसे करेंगे, ध्यान से देखो। प्रिंसिपल क्या मानोगे, 10% एक बटे दस होता है, तो 10 का क्यूब मान लिया हमने, 1000। रेट 10% का है और टाइम बच्चों है 3 साल का, 1 2 3, फटाफट बहुत जल्दी बन जाएंगे लेने। 1000 का 10% क्या बोलोगे, 100, इसका 10% 10, इसका 10% 1। तो अगर अभी आप देखोगे कितना 100 100 100 331 कितना आ रहा है, यहां पर आ रहा है 331 आ रहा चक्रवृद्धि ब्याज, बट प्रश्न के हिसाब से आ रहा है इतना 6620। तो भैया एक बराबर आप बोलोगे तो एक बराबर 20 हो गया। तो आपने क्या माना था, 1000 माना था प्रिंसिपल, तो 1000 बराबर कितना होगा, 1000 बराबर 20,000। तो आंसर आ गया बच्चों C, C is the correct answer, ठीक है। देखो आप, मैंने कहा था बच्चों बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होंगे, देखो लेकिन इतना इजी क्वेश्चंस एग्जाम में आपको नहीं मिलने वाला, ठीक है। थोड़ा सा स्टैंडर्ड होगा, ठीक है, जहां पर क्वेश्चन में फ्रैक्शन में रेट ऑफ इंटरेस्ट हो सकता है, मतलब कि सॉल्व करने में जहां कैलकुलेशन थोड़ी सी हो, ऐसा मिलेगा एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं फटाफट। 15% अभी आपको रट गया होगा, इसका मतलब पंद्रह बटे सौ मतलब तीन बटे बीस होता है। तो भाई तीन बटे बीस, तीन साल है तो 20 से 3 बार कट जाए तो आप बोलोगे सर 20 का क्यूब मान लो, कितना 20 का क्यूब, 8000 मान लिया हमने। तो भैया रेट हमारे पास है तीन बटे बीस और टाइम हमारे पास है 3 साल। 3 साल का डायग्राम बना लो बच्चों, क्या बोलोगे कि भैया तीन बटे बीस, पंद्रह परसेंट ही है, क्या बोलोगे यहाँ पे 1200, इसका तीन बटे बीस एक सौ अस्सी, इसका तीन बटे बीस तो नौ तिया सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन, ठीक है। तो हमने इसको बारह सौ बारह सौ करके यहाँ पे फिल कर दिया और ये डबल 360। तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर 1701, अंतर वाली फर्स्ट लाइन को छोड़ दो तो जो लाइन बचती है वो अंतर वाली, ये अंतर वाली लाइन, ये हमारा डिफरेंस, ये हमारा डिफरेंस, ठीक, क्लियर।
तो 180, 360, 27 कितना हो बच्चों यहाँ बोलेंगे तो 540 और 567 कितना, 567, 567 बराबर 1701। तो भैया एक बराबर क्या है, एक बराबर तीन आ गया। आपने माना था 8000 माना था, तो 8000 बराबर बच्चों क्या आएगा, 8000 की रियल वैल्यू क्या होगी, चौबीस हजार, twenty four thousand, twenty four thousand, ठीक है। तो I think बच्चों आपको सभी को समझ में भी आ गया होगा, कोई डाउट या कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है, क्लियर है। एक बार जल्दी से फटाफट बता दीजिए आप लोग, एक बार जल्दी से फटाफट देख लो, कोई डाउट या कंफ्यूजन हो तो आप लोग बता सकते हो, ठीक है। समझ में आ गया तो कोई फिर दिक्कत नहीं, फिर आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 11 पे चलते हैं। प्रिंसिपल जहां पर भी नहीं है बच्चों, कैसे मानते हैं, मैं जो बच्चे नए भी आए हैं फिर से बता देता हूं एक बार। दर देखो 1/8, रेट तो ये है 3 साल, तो 8 का क्यूब मतलब 512 मान लेंगे प्रिंसिपल की जगह पे, ठीक है, और टाइम 3 साल, 3 साल, ठीक है, बना लो, फिल कर लो यहाँ पर। तो भैया 1/8 क्या बोलोगे, 64, 8 और 1, ये डबल। तो अगर मैं बोलूं यहां पर अंतर दिया है तो अंतर की लाइन यही होती है, ये अंतर होता है, ये डिफरेंस होता है। 24 1 25, तो भैया 25 बराबर क्या बोलोगे, 12.5। तो एक बराबर आधा हुआ, एक बराबर हाफ हुआ। तो आपको बताना बच्चों यहां पर है कि मूलधन क्या होगा, कितना माना था, 512 मांगा था हमने, तो 512 बराबर क्या, इसका हाफ करो 256, 256, क्लियर हो गया। ऐसा सेम क्वेश्चन ही भी है, तो जल्दी फटाफट देखते रहो, फटाफट आंसर निकाल सकते हो सभी क्वेश्चंस का आप, ठीक है। तो ये 16 से 2/3 बोलोगे 1/6, तो छह तीन साल, समय 3 साल है, तो क्या बोलोगे 6 का क्यूब, तो 6 का मूलधन में क्या मानना होगा, 6 का क्यूब मान लो, तो आप बोलोगे 6 का क्यूब क्या बोलोगे बच्चों, 216। रेट बोलोगे 1/6 है और समय 3 साल का है, तो 1/6 का मतलब बच्चों 36 हो गया, यहाँ पे 6 हो गया, यहाँ पर 1 आ गया, ठीक।
और ये जस्ट डबल आ गया, ठीक है। तो अभी क्वेश्चन ने कहा कि चक्रवृद्धि ब्याज तथा साधारण ब्याज का जो बच्चों अंतर है वो पाँच दशमलव सत्तर है, ठीक है। तो ये अंतर की अगर बात की जाए बच्चों तो अभी अंतर कितना आ रहा है हमारे पास, बारह छः अठारह एक उन्नीस आ रहा है, तो उन्नीस बराबर आ रहा है फाइव पॉइंट सेवन जीरो, तो एक बराबर बोलोगे दशमलव तीन, एक बराबर ये आ चुका है। हमें निकालना क्या बच्चों, हमें निकालना यहाँ पर मूलधन है, तो मूलधन क्या माना, दो सौ सोलह माना है, तो दो सौ सोलह बराबर क्या आ जाएगा बच्चों बोलो, तो भैया अट्ठारह चार और ये तो क्या बोलोगे चौंसठ दशमलव आठ, sixty four point eight, sixty four point eight is the correct answer, ठीक है। क्लियर हो गया, जल्दी से एक बार देख लो, अगर कोई डाउट है फटाफट पूछ सकते हो, ठीक है। जल्दी से एक बार फटाफट देखो, अगर कोई डाउट या कोई कंफ्यूजन है तो आप पूछ सकते हो। एक बार देख लीजिए, आपको दो सेकंड का समय देता हूं। तो भाई आई थिंक आप लोग का हो गया होगा, समझ में भी आ गया होगा सभी को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तेरह नंबर प्रश्न। बच्चों यहाँ पर भी क्या मूलधन आपको नहीं दिया है, तो मूलधन क्या मानोगे, एक बटे छः, तो छः तीन साल है तो यहाँ पे छः का क्यूब मानोगे, मूलधन की जगह छः का क्यूब, तो आप बोलोगे सर छः का क्यूब मतलब दो सौ सोलह, रेट बोलोगे वन बाई सिक्स और टाइम बोलोगे तीन साल, ठीक है भाई। तो अगर मैं अभी तीन साल का डायग्राम बनाऊं, एक दो और तीन, ये हमने यहाँ पर तीन साल का डायग्राम है, तीन साल का डायग्राम बन गया, ठीक है। जल्दी से फटाफट देखो एक बार, जल्दी से क्या इसका वैल्यू आएगा, जल्दी फटाफट इसका तो क्या वैल्यू आएगा, मैं जल्दी से क्या इसका वैल्यू आएगा आप लोग, ओके देखिए तो एक बटे छः कितना होता है बोलो, छत्तीस, ठीक है, छः और यहाँ पे एक, ठीक है, तो ये थर्टी सिक्स सेम वैल्यू जाएगी, थर्टी सिक्स थर्टी सिक्स और यहाँ पे बारह। तो क्वेश्चन कह रहा है कि तीसरे वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज और दूसरे वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर चार सौ बीस है। तो भाई दूसरे साल का चक्रवृद्धि ब्याज ये है और तीसरे साल का चक्रवृद्धि ब्याज ये है, तो अंतर बच्चों क्या होगा बोलो, ये तो सेम हो गया, तो यहाँ पर क्या कितना अंतर बोलो, छह और एक सात, यहाँ पे सात का अंतर है बोलो। अगर आप लिखना भी चाहो तो आप लिख के बता सकते हो यहाँ पे इन दोनों का अंतर भाई, यहाँ पे अगर बोलो छत्तीस छह बयालीस बोलोगे, और यहाँ पे कितना बोलो, छत्तीस और तेरह फोर्टी है, उनचास बोलोगे। कितना अंतर यहाँ पे, सात का अंतर है, बट क्वेश्चन में अंतर दिया चार सौ बीस का, सात बराबर चार सौ बीस। तो बच्चों एक बराबर क्या बोलोगे, एक बराबर सिक्सटी आ गया, एक बराबर साठ आ गया। आपको बताना यहाँ मूलधन, तो मूलधन क्या माना, तो सोलह माना है, तो टू वन सिक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा बच्चों बोलो आप लोग, बारह हजार नौ सौ साठ। ठीक है, क्लियर हो गया। कोई डाउट कंफ्यूजन है तो आप पूछ सकते हो। बहुत इजी मेथड है, बहुत इजी कॉन्सेप्ट है, क्वेश्चन आसानी से सभी के सभी बना सकते हो आप लोग। ठीक है, देखो सेम क्वेश्चन फिर से आया एक बार ऐसा ही, आ, अभी प्रिंसिपल दिया है तो आसान है, बट इसको क्या करोगे, इसको भी तिहत्तर दिन को ईयर में चेंज करोगे, तिहत्तर बटे तीन सौ पैंसठ कर लो यहाँ पे, इसको तिहत्तर बटे तीन सौ पैंसठ, तो भैया कितना आ जाएगा ये बोलोगे, कितना आ गया टू और ये वन बाई फाइव, तो इसका मतलब है दो साल पूरे हैं, तीसरा एक बटे पांच भाग है, तो तीन साल का डायग्राम बनाओ, तीन का डायग्राम बना लो। ठीक है, तो एक बटे छह इसका रेट एक बटे छह, तो एक बटे छह छह से भाग करो भाई, इसका मतलब है एक बटे छह छह से भाग करना है इसको, तो छह कम छह अड़तालीस अठारह सौ आ गया, इसको भी एक बटे छह, इसका भी एक बटे छह बच्चों निकालो तीन सौ, इसका भी एक बटे छह निकालो पचास। आपको यहां पर दो साल पूरे चाहिए, पहला पूरा दूसरा, लेकिन तीसरा वाला एक बटे पांच भाग पांच से भाग देना है, पांच तीन पंद्रह, पांच छह का तीस, और ये आ गया एक सौ बीस और ये आ गया दस। ठीक है, जोड़ो बच्चों कितना, छत्तीस छः छत्तीस तीन उनतालीस, तो भैया ये आ गया उनतालीस सौ साठ तो इधर का आ गया। ठीक है, और ये कितना आ गया चार सौ बीस दस चार सौ तीस आ गया इधर का, तो भैया जोड़ दिया तो आ गया four three nine zero, option D, D is the correct answer, D is the right answer. ठीक है, अभी आप देख रहे थे जहां पर टाइम जो रेट जो था वो ईयरली था, अब आगे कुछ क्वेश्चंस होंगे जहां पर रेट क्वार्टरली हो सकता है, रेट हाफ ईयरली हो सकता है, उसमें बदलाव करते कहां पर हैं पहले ये सीखना आपको, यहाँ पे उसमें चेंजेस कहां पर करते हैं ये चीज सीखनी है। चलो देखते हैं, जैसे ये हमारा अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर क्वेश्चन अगर देखा जाए तो यहाँ पर दिया अर्धवार्षिक दर लगाई जाए। देखो ध्यान से एक बार, प्रिंसिपल बच्चों दिया हमारे पास बीस हजार, रेट है बीस परसेंट पर एनम, और टाइम की अगर बात की जाए तो बच्चों यहाँ पर है एक साल छह महीने, इसका मतलब होता है डेढ़ साल। ठीक है, तो बच्चों ये जब कंडीशन लगी हो ना कि अर्धवार्षिक हो क्वार्टरली हो, तो इसमें करना क्या होता है, इसमें केवल रेट और टाइम को हमें बदलना होता है, मतलब रेट और टाइम को हमें कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग करना होता है। रेट और टाइम को हमें क्या करना पड़ेगा, क्वार्टर अर्धवार्षिक तो हाफ ईयर करना पड़ेगा। अगर बीस परसेंट साल का है, छमाही कितना हो जाएगा, दस परसेंट छमाही हो जाएगा। और डेढ़ साल में कितनी छमाही होंगी, डेढ़ साल में कितनी, एक साल में दो, आधी और एक और आ जाएगी वहां पर, तीन छमाही हो जाएंगे, थ्री हाफ ईयर हो जाएगा।
तो यहाँ पे तीन हाफ बना तीन, तो इस बीस हजार का दस परसेंट दो हजार, इसका दस परसेंट दो सौ, इसका दस परसेंट बीस, दो दो चार दो छह, छह हजार छह सौ बीस। क्या बोलोगे बच्चों यहाँ पे? बोलोगे छह हजार छह सौ बीस हमारा क्या आ गया, ये हमारा compound interest आ गया छह हजार छह सौ बीस, six six two zero is the right answer. ठीक है, सेम क्वेश्चन है, बस कंडीशन थोड़ा सा बदली यहाँ पे। क्या है, त्रैमासिक है, मतलब क्वार्टरली बात हो रही है यहाँ पे, बोला जा रहा है क्वार्टरली चलेगा। ठीक है, तो बच्चों प्रिंसिपल क्वेश्चन ने कहा आठ हजार, रेट बोल दिया बीस परसेंट और टाइम यहां पर है एक साल। बच्चों क्वार्टरली मतलब क्वार्टरली तिमाही, तो एक बीस परसेंट साल का है तो क्वार्टरली क्या बोलेंगे बच्चों, क्वार्टरली क्या बोलेंगे, एक साल में चार होते, चार से भाग कर दो, क्या बोलेंगे पांच परसेंट क्वार्टरली। और एक साल में कितने क्वार्टर, चार होते हैं, तो चार क्वार्टर लिख लिया। तो यहाँ पे चार का डायग्राम बना लो, एक दो तीन और चार। तो पांच परसेंट बोलो बच्चों चार सौ, इसका पांच परसेंट बोलो तो बीस, इसका पांच परसेंट बोले तो एक, ठीक है, इसका पांच परसेंट बोले तो बच्चों क्या बोलोगे पांच जीरो फाइव। ठीक है, क्लियर हो गया। तो भैया ये सेम, अब देखो हमें यहाँ पे चक्रवृद्धि ब्याज साधारण ब्याज का अंतर ज्ञात करना है, तो यार फर्स्ट लाइन ना फिल करो, हमें तो चाहिए अंतर चाहिए, मतलब हमें ये वाली लाइन चाहिए, हमें ये वाली चाहिए, तो यही फिल कर लो बस। तो क्या बीस चालीस फिर एक दो तीन का रेशियो होता है साठ, एक तीन, तो क्या बोला बच्चों सौ, एक सौ बीस, एक सौ चौबीस, क्या जोड़ने पड़ा है one twenty four point zero five. तो ये डिफरेंस आ गया। क्या आंसर हुआ हमारे पास, A is the right answer, one twenty four point zero five. First line fill करना तो फिल करो, लेकिन इसकी कोई जरूरत नहीं है क्योंकि हमें तो डिफरेंस निकालना है। अगर सीआई बोलता तो पूरा जोड़ना पड़ता, तो उसको फिल करना पड़ता, अदरवाइज कोई इसकी जरूरत नहीं, कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। हम केवल केवल डिफरेंस जो लाइनें हमें चाहिए वो फिल कर ले, वहां से हम आंसर को फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है, एक बार फटाफट जल्दी से एक बार देख लो और होपफुली आपको समझ में आ भी गया होगा। जल्दी से एक बार आ, कोई कंफ्यूजन है तो मैंने कहा बच्चों आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, वहां पे आपको उसका सोल्यूशन मिल जाएगा। ठीक है, देखो अभी जैसे हम लोग पीछे वाले जो क्वेश्चन समझ रहे थे, पीछे वाले जो क्वेश्चन सॉल्व करते थे उसी पे बेसिक क्वेश्चन भी है। कैसे, बहुत ध्यान समझना बच्चों। हमने पीछे कहा था कि जो सीआई होता है वो सेम रेशियो में आगे बढ़ता है। दो सौ पच्चीस का धन दो वर्ष में दो सौ छप्पन हो जाता है, तो चक्रवृद्धि ब्याज की दर ज्ञात करो। बहुत ध्यान से, बहुत बहुत लॉजिकल प्रश्न है। मतलब ये बोला है कि प्रिंसिपल था और वो दो साल बाद दो छप्पन बन गया। ठीक है, मतलब अगर मैं बोलूं यहां पर लिख दूं इसको ऐसे, दो सौ पच्चीस से दो साल में दो छप्पन बन गया। ठीक है, दो साल में दो छप्पन मतलब कि अब किसी का स्क्वायर होगा, किसी का स्क्वायर होगा, मतलब किसका, ये भाई ये पंद्रह, ये दो सौ पच्चीस दो सौ छप्पन है, तो भाई अब बोलोगे ये पंद्रह और सोलह का, ठीक है, क्लियर हुआ।
ये 225 से 256 कितने 2 साल में है, तो बच्चों इसका मतलब किसी का स्क्वायर होगा। अगर 3 साल होता तो किसी का क्यूब बनता, तो ये किसका, ये 15 का, थोड़ा इधर लिखते हैं इसको। देखो अभी सीधा निकल रहा है, बहुत बार होगा मिनिमम, क्योंकि अभी कट बहुत बार होगा, ये मिनिमाइज होने के बाद रेशियो निकलेगा ना, अभी तो सीधा सीधा मिनिमाइज होगा नहीं। अब सीधा सीधा किसी का स्क्वायर है बोलेंगे 15 का स्क्वायर है और ये बोलेंगे 16 का स्क्वायर है। तो अभी आप वो रेट निकाल सकते हो, मतलब क्या 15 से 16, 15 16 बोलोगे 1 रुपए का ब्याज 15 रुपए पे कितना परसेंट है ये निकाल लो यहाँ से, तो 5 से काट लिया बीस बटे तीन, मतलब कि छः सही दो बटे तीन प्रतिशत। अगर बच्चों यहाँ पर समय 3 साल होता तो ये किसी का क्यूब बन रहा होता, 100% बनेगा ही बनेगा, ये ध्यान रखो बनेगा, कंफर्म है वो वहाँ पर बनेगा ही बनेगा, ठीक है। जैसे देखो अगला ही क्वेश्चन, मैंने कहा था कि आप जैसे ये दिया है 10,000, ये 1,24,000 और ये दिया है 1,45,800, तो मैंने कहा था सी, अभी ये 3 साल तो किसी सीधा क्यूब में देखोगे, पहले कट रहा है, मिनिमाइज हो रहा है, पहले मिनिमाइज कर लो फिर देखो किसका स्क्वायर क्यूब बन रहा है ना। तो अभी कट रहा है, बिल्कुल कट जाएगा, किससे कटेगा, 2 से काट लेते चले, 2 से काटो, दो पंचे दस, दो एक कम दो, दो दूनी चार, दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार, तो ठीक है। अभी नहीं कटेगा, बिल्कुल नहीं कटेगा। तो ये किसी 3 साल, इसका मतलब है 3 साल तो किसी का क्यूब बने, किसका क्यूब बच्चों, ये, ये 8 का क्यूब है और ये 9 का क्यूब है। तो अभी आप यहाँ पे दर निकाल सकते हो कैसे, 8 से 9 मतलब 1 रुपए का ब्याज 8 रुपए पे कितना प्रतिशत बोलोगे, बोलोगे 12.5%। एक बार देख लीजिए, अगर कोई डाउट है, कंफ्यूजन है तो जल्दी फटाफट कमेंट करके आप लोग पूछ सकते हो। जो बहुत इजी कॉन्सेप्ट, बहुत इजी कॉन्सेप्ट, मतलब कि आप क्वेश्चन को आ, अगर ये लॉजिक समझ में आया ना, लॉजिक भी समझ में आ गया होगा ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि आप देखो अब ये स्क्वायर क्यूब क्यों देखते हैं, अगर मैं आपको लॉजिक समझाऊं तो जो होता क्या, जब हम लोग फार्मूला पढ़ते हैं ना, ये आया कहाँ से बता देता हूँ आपको, ये कॉन्सेप्ट आया कहाँ से। जब हम लोग फार्मूला पढ़ते हैं तो लिखते थे A equals to P one plus R upon hundred power N ना। तो भैया अगर 2 साल है तो भाई स्क्वायर करेंगे, 3 साल तो क्यूब करेंगे, तो भाई क्यूब बनेगा या तो स्क्वायर बनेगा, यही बनेगा ना, स्क्वायर बनेगा या क्यूब, जितना क्योंकि पावर करते हो ना तो उसी हिसाब से यहाँ पर नंबर बनता है। तो वही चीज़ है, तो ये किसी का स्क्वायर बन रहा होगा या क्यूब बन रहा, जो भी टाइम होगा उसके अकॉर्डिंग वो बनेगा जरूर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी नंबर, देखते हैं। कोई धन 3 वर्ष में अपने आप का 8 गुना हो, मतलब 1 से 8 हो रहा है, यहाँ पे 1 से 8 हो रहा है 3 वर्ष में, 3 वर्ष में, ठीक है। तो भैया अब मतलब ये किसी का क्यूब है, किसका क्यूब है ये, ये 1 का क्यूब है और ये 2 का क्यूब है, ठीक है। तो अगर मैं आपसे बोलूं आपको ब्याज निकालना है, क्या बोलोगे, 1 से 2 हो रहा है, मतलब 1 रुपए का ब्याज 1 पे मिल रहा है, कितना प्रतिशत है बताओ जरा, Hundred percent is the right answer. ठीक है, तो जो होपफुली मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये सभी के सभी जो कॉन्सेप्ट बताए गए हैं बहुत समझ में आ गए होंगे। बहुत आसान से कॉन्सेप्ट्स हैं, इसकी क्लासेस अभी और होंगी आगे, हम लोग आप लोगों से सभी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, सभी के सभी क्वेश्चन और कॉन्सेप्ट सभी डिस्कस किए जाएंगे और बहुत आसानी से आप क्वेश्चंस को बना सकते हैं। ठीक है, अगर कोई भी दिक्कत आई हो, किसी भी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम हो, आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, आपको आ, पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट एक बार रिपीट भी अगली क्लास में कर दिया जाएगा, समझा दिया जाएगा। और मैं उम्मीद करता हूं बच्चों आप लोग रेगुलर बेसिस पे जितनी भी वीडियोस आ रही हैं उनको शेयर जरूर कर रहे होंगे। हाँ, अभी ये कुछ वीडियोस हैं जिन पे आप लोग के कमेंट्स के आंसर नहीं दिए जा रहे हैं, ठीक है, बट आगे आ, कुछ ये होली के बाद से जितनी भी क्लासेस होंगी आपसे रूबरू होंगे हम लोग और पूरा डिस्कशन भी करेंगे। तो बिना परेशान हुए इन जितनी भी क्लासेस आपको मिल रही हैं अभी इस वीक में, उन सभी क्लासेस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इससे क्या होगा सभी बच्चे क्लासेस को देख पाएँ। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारे लिए मोटिवेशन भी है, क्योंकि जितने ज़्यादा बच्चे जुड़ेंगे उतना ज़्यादा हम भी मोटिवेट होंगे और ज़्यादा से ज़्यादा आपके लिए ऐसी क्लास लेकर के आएंगे। ठीक है, अगर आप लोगों ने अभी तक अभी तक आप लोगों ने ऐप नहीं डाउनलोड किया है तो भाई सबसे पहले काम कर लें, आप लोग ऐप को डाउनलोड कर लें। अगर ऐप नहीं डाउनलोड किया है, ऐप पर मेरी क्लासेस देखने के लिए भी क्या कर सकते हैं बच्चों, अगर ऐप पर अभी आप लोगों ने क्लास नहीं देखी है तो बहुत आसानी से क्लासेस वहां पर आप लोग समझ सकते हैं। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत आ, मतलब कि सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है, कैसे लेना है, बहुत से बच्चों के माइंड में रहता है, तो मैं आपको एक बार रिपीट कर देता हूँ बच्चों कि सब्सक्रिप्शन के लिए सबसे पहली बात तो आपको ऐप को डाउन या मतलब कहीं से भी कर सकते हैं। क्या करना है सबसे पहले, अगर आपको जो प्राइस चार्ट सब्सक्रिप्शन का है वो ये प्राइस चार्ट लगा हुआ है, अब इस पर डिस्काउंट गेन करने का, अगर आपको इस पर डिस्काउंट चाहिए, डिस्काउंट चाहते हो आप लोग, तो वहाँ पर आपको कोड यूज़ करना है बच्चों आशुपी। इस कोड की सहायता से आप मैक्सिमम डिस्काउंट गेन कर सकते हैं, मैक्सिमम डिस्काउंट गेन कर सकते हैं। ठीक है, तो ये, ये कोड यूज़ करना बिल्कुल मत भूलें, आप भी यूज़ करें और अपने फ्रेंड्स को भी यूज़ करने के लिए बोलें कि जिससे क्या हो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों का फायदा हो पाए। ठीक है, क्लियर है? ठीक है, हाँ एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर आप लोगों ने अभी तक ऐप डाउनलोड नहीं किया तो ऐप पर मेरी फ्री क्लास देख सकते हैं। आप लोग ऐप पर मेरी फ्री क्लासेस भी देख सकते हैं। क्या करें, ऐप को डाउनलोड करें, वहां पर मेरी फ्री क्लास देखने के लिए क्या करना है, ऐप को डाउनलोड करना है। उसके बाद सर्च कॉलम ऐप पे जाके आपको सर्च करना है, ऐप पे या फिर वेबसाइट पे जाकर के आपको मेरा नाम सर्च करना है, Ashu Pandey जैसे सर्च करेंगे तो वहाँ पर मेरी सभी फ्री वीडियोज़ आपको आ जाएंगी और वहाँ पर आप उन वीडियोस को देखने के लिए, अनलॉक करने के लिए आप लोग कोड यूज़ करें। वहां पर भी बच्चों क्या है कोड यूज़ करना आपको, वहां पर भी कोड यूज़ करना आशुपी, जिससे क्या हो आप मेरी सभी वीडियोस फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं। ठीक है, और बच्चों जो मेरा डेली का सेशन 10 बजे का सेशन डेली होता है, तो आप लोग इसको देखना बिल्कुल भी मत भूलिए। बहुत इंपॉर्टेंट सभी लोगों के लिए कि जिन बच्चों ने अभी तक सेशन नहीं देखा, इनको टाइमिंग नहीं पता है, तो भाई डेली की जो मेरी क्लास होती है डेली सुबह 10 बजे होती है, तो 10 बजे का टाइम आप एकदम आ, मतलब अपने कैलेंडर में लॉक कर लीजिए कि 10 बजे में क्लास देखनी ही देखनी है। ठीक है, तो मैं एक बार बता देता हूँ आपको, जो डेली का टाइमिंग मेरा है बच्चों, डेली जो टाइमिंग क्लास की होती है यूट्यूब पर, वो आपकी 10 बजे टेन डी।
Ten A M on Y T YouTube channel. कौन सा चैनल आपको पता है, बताने की जरूरत नहीं है, wifistudy 2.0, ठीक है। तो बच्चों डेली आप लोग मेरे साथ जुड़े और मैं आपको ये इंश्योर करता हूं कि ये सेशन कंप्लीट होने के बाद जब हमारे सभी टॉपिक कंप्लीट हो जाएंगे तो आपको खुद कॉन्फिडेंस आ चुका होगा कि हाँ क्वांट में हम कितनी किसी भी टाइप का क्वेश्चन हो, कितना भी क्वेश्चन का लेवल बढ़ा दिया जाए तब भी आप सॉल्व, क्योंकि बच्चों मैंने आपको कोई भी कॉन्सेप्ट रटाया नहीं है, मैंने आपकी सोच को डेवलप किया है ना। क्योंकि अगर आपको कॉन्सेप्ट रटा देंगे, क्वेश्चन रटा देंगे तो बस वहीं तक सीमित रह जाएंगे, आप खुद से क्वेश्चन को बना नहीं पाएंगे। जैसे बहुत सारे बच्चे बोलते होंगे आज के टाइम पे कि सर जब आप बताते हो, बहुत सारे बच्चों को होता होगा जब कहीं वो पढ़ते होंगे तो क्वेश्चन हो जाता होगा, लेकिन जब खुद से करते हैं तो नहीं सॉल्व होता है। उसका रीजन यही है कि आप सीमित रह गए, आप जैसे बैसाखी का सहारा लिया जाता ना, आप वैसे हो गए हैं, मतलब कि आपको किसी के सहारे की जरूरत है क्वेश्चन को शुरू करने के लिए। तो बच्चों एग्जाम के टाइम पे किसका सहारा मिलेगा, नहीं मिल सकता ना। तो वही चीज है कि जब तक आपकी सोच डेवलप नहीं होगी तब क्वेश्चन को आ, देखने की, परखने की, समझने की, आप में सोचिंग, आपको सोचने की क्षमता नहीं होगी, तब तक क्वेश्चन को फ्रेम नहीं कर, बनाया नहीं जा सकता, बहुत मुश्किल है, ठीक है। तो इसलिए बच्चों आपको क्या करना है, आपको चीजें रटनी नहीं है, आपको मेरे सेशन जितने भी मिलेंगे वहां पर आपको बेस्ट कॉन्सेप्ट मिलने वाला है। लेकिन मैं बार बार ये आपको बोलता हूं, मैंने सेशन कहीं बीच में नहीं बोला आपसे कि शेयर करो या लाइक करो, लेकिन स्टार्टिंग और लास्ट में मैं जरूर बोलता हूं कि बच्चों सेशन को शेयर और लाइक जरूर करें, जिससे अगली क्लासेस में ज्यादा से ज्यादा बच्चे जुड़ पाए, ठीक है। तो thank you so much, bye bye, मिलते हैं अगली क्लास कल के लिए, कल सुबह दस बजे मिलेंगे। लेकिन आप लोगों को जो बोला गया है सेशन को एकदम वायरल कर देना है हर जगह, इसको सब मतलब फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आप यूज करते हो, आपको हर जगह इसको शेयर जरूर करना है, ठीक है guys. Thank you so much, bye bye, मिलते हैं आप लोगों से अगली क्लास में सुबह दस बजे, ठीक है।